तो अभी से कुछ टाइम पहले ये अपडेट आई थी कि अपने The Rock है वो ऑस्ट्रेलिया के इवेंट में आ सकते हैं, जो कि एलिमिनेशन चेंबर होने वाला है अगले साल रोड टू रेसलमेनिया से पहले। एंड अभी इसके ऊपर फिर एक बार रिपोर्ट आ चुकी है वही के सोर्सेज के तरफ से, ऑस्ट्रेलियन टूरिज्म जो सोर्स है वहाँ की ओर से अब ये अपडेट आती है। एंड रसल ओपीएस जो इसको शेयर करता है Twitter पर। एंड अपडेट का कहना है कि WWE ऑफिशियल्स अभी बातचीत स्टार्ट कर चुके हैं The Rock के साथ, नेगोशिएशन स्टार्ट हो चुके हैं रॉक के साथ कि क्या वो रेसलमेनिया से पहले होने वाले इस बड़े प्रीमियम लाइव इवेंट को आ सकते हैं या फिर नहीं, एलिमिनेशन चेंबर में क्या रॉक होंगे या फिर नहीं, जो कि पर्थ ऑस्ट्रेलिया से होगा। देखो एक बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है, लंबे टाइम बाद ऑस्ट्रेलिया WWE जाएगी, इंटरनेशनल शो है। अभी के लिए तो रूमर ऐसे एडवर्टाइज नहीं है, रॉक एक बहुत बड़ा नेम है, तो क्या WWE उनको लाने वाली है या फिर क्या रेसलमेनिया के कोई उनके प्लान्स WWE वहाँ से स्टार्ट करेगी, क्या रोमन रेंस के खिलाफ उनका मैच होने वाला है। वेल इसके चांसेस तो कम है, लेकिन जो भी हो बहुत कुछ चीज़ें वहाँ पे मे भी हो सकती, या फिर एक वन टाइम अपीयरेंस फिर एक बार हो सकती है, या फिर मे बी वो होस्ट भी हो सकते। तो let's see क्या चीज़ें होती, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ अपडेट है। क्या आपके हिसाब से रोमन रेंस के लिए वो आ रहे हैं? मेरे ख्याल से चांसेस कम है क्योंकि कोडी रोड्स का चांस ज़्यादा लग रहा है। आप आपके ओपिनियंस बता सकते हो। खैर हम लोग बात करते हैं judgementday के Undisputed Tag Team Championships के बारे में। तो बहुत बहुत टाइम से अपडेट आ रही है कि टैग टीम चैम्पियनशिप अब सेपरेट होगी, अब सब सेपरेट होगी, स्प्लिट होगी, लेकिन अब फिर एक बार इसके ऊपर बूजर की ओर से अपडेट आ चुकी है। एंड बूजर का ये कहना है कि WWE जो है बहुत जल्दी टैग टीम चैम्पियनशिप को सेपरेट करेगी, क्योंकि WWE के पास प्लान है कि रेसलमेनिया तक जाते जाते, रोड टू रेसलमेनिया तक जाते जाते दो चैम्पियनशिप हो टैग टीम्स की। तो ये फ़िलहाल बातें हैं। एंड अब डेफिनेटली WWE को बहुत जल्दी इसको सेपरेट करके न्यू डिज़ाइंस भी लाने चाहिए। एंड देखते हैं कब तक ये चीज़ होती है, लेकिन मेरे ख्याल से रॉयल रंबल के अराउंड या फिर रॉयल रंबल के बाद ये चीज़ें हो सकती है। अब let's see किस तरीके से WWE इन चीज़ों को करती है। खैर हम लोग बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। एंड एक और चीज़ का फैंस को इंतज़ार है कि कब शेमस का रिटर्न होगा। शेमस के रिटर्न का भी सभी को बहुत टाइम से इंतज़ार है। I think उन्होंने इसके साथ ही लास्ट मैच रेसल किया था। एंड अभी इसके बाद ये अपडेट आ चुकी है कि फिर एक बार बूजर की ओर से अपडेट आई है। एंड यहाँ पर बताया जा रहा है कि बहुत जल्दी अपनी शेमस जो है कुछ हफ्तों के अंदर रिटर्न करेंगे। एंड ये फ़िलहाल कुछ बात है। एंड वो स्मैकडाउन में रिटर्न करेंगे। एंड यहाँ पर मुझे लगता है कि शायद वो जो नए साल का एडिशन होगा न्यू ईयर्स रेवोल्यूशन स्मैकडाउन का, वहाँ पर मे भी अपने केल्टिक वॉरियर शेमस का फिर एक बार रिटर्न हो सकता है। अब देखते हैं कब तक शेमस का रिटर्न होता है, लेकिन फैंस एक्साइटेड है शेमस के रिटर्न के लिए। Let's see Sheamus का कब रिटर्न होता है। लेकिन ये फिलहाल कुछ अभी की बात है कि आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर हमें केल्टिक वॉरियर शेमस का फिर एक बार WWE के अंदर रिटर्न दिखाई देगा। खैर बात करते हैं हम अपने United States champion Logan Paul के बारे में। तो अपने यूएस चैम्पियन जो है इन्होंने एक नया अचीवमेंट हासिल किया है खुद के लिए, क्योंकि इनको पूरे हो चुके हैं पचास दिन as a United States champion and zero title defence हैं। खैर चैम्पियन बनने के बाद एक आध बारी वो स्मैकडाउन पर आए थे, लेकिन जो भी हो उन्होंने काफ़ी इस टाइटल को सभी जगह पर लिया। उन्होंने जो है हर जगह इसकी जो है मार्केटिंग भी करी एंड काफ़ी अच्छे से उन्होंने जो इस चैम्पियनशिप को कैरी किया। हर जगह पर जा रहे Logan Paul, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। खैर एक बैड स्टार्ट बता देता हूँ कि इस साल किन सुपरस्टार्स ने सबसे ज़्यादा मैचेस हारे, तो आप ये देख सकते हो। थर्ड नंबर पर है बेली, 62 मैचेस उन्होंने हारे हैं 2023 में, यानी कि जो है बासठ मैचेस उन्होंने साल में हारे। सेकंड नंबर पर है जियोवानी विंची, जिन्होंने जो है 69 मैचेस इस साल पूरे हारे हैं। एंड नंबर वन पर है अपने लुडविग काइजर, जिन्होंने चौहत्तर मैचेस हारे हैं इस साल एंड सबसे ज़्यादा इन्होंने जो है पूरे 2023 में मैचेस हारे हैं। तो इन तीनों के लिए बहुत ही बेकार स्टैट है। अब देखते हैं कि अगले साल उनका स्टैट किस तरीके का होता है, लेकिन ये फिलहाल कुछ डेटा निकल के सामने आ चुका है। खैर आखिर में हम लोग बात करते हैं Chelsea Green एंड समंथा के बारे में। वैसे एक अपडेट है एंड फिलहाल जो है पी डब्ल्यू इंसाइडर की ओर से अपडेट आती है। ये हम देखते हैं कि जो है जब Chelsea Green की एंट्रेंस होती है तब जो समंथा है वो काफ़ी अलग से उनके लिए इंट्रोड्यूस करती है उनके नेम को एंड यहाँ पर से एक अलग टाइप से उनके लिए इंट्रोडक्शन होता है, जैसे कि अपने गंथर के लिए भी होता है। तो वैसे तरीके का जो इंट्रोडक्शन है वो अब नहीं होगा, क्योंकि हायर अप्स को ये चीज़ें पसंद नहीं आ रही हैं एंड इसीलिए अभी फ़िलहाल ये जो है हमें आने वाले टाइम में चीज़ नहीं दिखा रही है कि जो Chelsea Green है उनके लिए एक स्पेशल इंट्रोडक्शन जो है हमें समंथा नहीं करते हुए दिखाई देगी। तो ये फ़िलहाल कुछ छोटी सी अपडेट थी। खैर फिलहाल आज के वाले वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।